हालो दोस्तों मैं चंद्रवान चंद्र ब्लोग में आपका स्वागत करता हूँ और यह देखिए आज इस समय में जैपुर रेलवे स्टेशन पर हूँ जहां से मेरी एक नई जर्णी की सुरुवात होने जा रही है जैपुर से बार मेड के लिए और ट्रेन संकिया 14-662 तो हम देखते हैं गाली आती है और हमारा कोच नमबर है सिक्स सीट नमबर है 40 तो बने रही है मेरे साथ चंद्र विलोग में एक गंटे 40 मिनट की देरी से आ रही है और हम अभी इंतिशार करते हैं जब तक आप हमने कुछ फुटे इस्टेशन के बाहर की लिए हैं तो हम आप उस को देखी और उसका नजारा हम आपको देखलाते हैं और यह इस्टेशन के भार भारतिय तिरंगा और यह सामने मिटर गेस का पुराना रेल इंजन और यह सामने आप देख रहे हैं मेट्रो इस्टेशन और मेट्रो इस्टेशन के बराबर से ही यह जैपुर का मुख्य रेल बेश्टेशन की आप लॉबी देखिए कितनी सुन्दर बनी हुई है इसमें राजिस्थानी परिधान और राजिस्थानी द्रस्थेता दिखाई गई है और दोस्तों यह है जम्मू तभी बालमेर एक्सप्रेक्स जैपुर के पिलेट फ्रम नम्मर चार पर दो घंटे की देरी से आई है कि अदो ले ऊबन क कि अज़ता है यह है। कि अदोग जज़ के रषिए का थामेर क्सितनी के अद़ कि लेगाय के अज़गाई है कर दोस्तों प्रेटी अद Вас एक्षानी से उताई है कि अजय को आधा आधा विए कि और दोस्तों हमारा कोच नमर है एक शिक्स हम अपने कोच के अंदर चलते हैं और आपको को दिखलाते हैं उस तो काफी साब सुत्रा है यह हमारी सिक्स में 56 नंबर सीट जम्मु तभी बाड़ मेरे एक्सप्रेक्स जो है जैपुर पर दो गंटे लेट हुए आई है यह ट्रेन लेकिन इसके बाद भी इसको यहां 15-20 मिनट हो गए है खड़े हुए अभी तक इसको र पहुचाती है या कितना लेट पहुचाती है या और भी लेट करती है दोस्तों इस समय आप जैपुर रेलवे स्टेशन से इस जम्मु तभी बाड़ मेरे एक्सप्रेक्स का डिपाचर देख रहे हैं और दोस्तों यह है ट्रेन संकिया 14-662 जम्मु तभी बाड़ मेरे एक् और यह है 1471 किलो मीटर का सफर साड़े 30 गंटे में तै करती है और इस ट्रेन के टोटल 58 हॉल्थ हैं लेकिन दोस्तों इस जम्मु तभी बाड़ मेरे एक्सप्रेक्स को हम बोर्ड कर रहे हैं जैपुर जंसन से तो हम जैपुर से इस यात्रा की अपनी सुरूआत कर रहे हैं जो की बाड़ मेर पर जाकर हम अपनी यात्रा को गराम देंगे क्रॉंध डाँरीय तो हमोघस्पर्वी प्रहुमुमा लोर्ड तो मितल कर दरीमुमष्परात कर वाले के। क्रूंध पर कोला गरिसे पर बास तो प고 सिलाकर्णी जैसे मितले हैं रहे हैं पाकान के बारा विधा, वारग फार मारे कि फिल्दा आ पाकान था निवंग, स्वासा करें दो्क लागे। कि दोस्तों जैपुर से चलने के बाद यह पहला हॉल्ट है फुलेरा जंसन तो आप इस फुलेरा जंसन रेलवे इस्टेशन पर इस अराइवर का आनंद लिजिये। दोस्तों फुलेरा जंसन को जंसन इसलिए कब जाता है कि यहां से एक रेलवे ट्रेक अज्मेर होते हुए एम्द बाद जाता है और दूसरा जोदपур के लिए जाता है। और तीसरा रिंगस होते हुए चुरू की तरब जाता है. फोलेरा जंग्सुन से इस ट्रेन का डिपाचर देख रही हैं आप. लिए कria के क्वान। हुएच से गिर हाव काया उत्र हैं कर दो बहाल कि प्रेंगस हुएच通 कि काल्ग र י मापकता हुएच से त popul eerते हुएच हाभाара. जइ से के लिग जायई जाय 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 दोस्तों इस समय ही है ट्रेन मकराना रेलवे स्टेशन पर पहुंचते हुए और यह मकराना जाना जाता है यहां विस्वविक्यात संगमरमर के लिए यहां काफी खदाने संगमरमर की हैं मकराना रेलवे स्टेशन से आप देख रही है इस टेन का डिपाचर और एक भावत ही खूबसूरती के साथ मकराना से यह आना होते हुए अवादि नेभर बाने अच्छा को आप अच्छा को दोस्ते समय हम ढगाना रेलवे स्टेशन आचुके और यह ट्रेन इस समय भी दो गंटे की देरी सी ही चल लही है और हम इसका आपको हमें खेद है कि हम आपको इसका आराइवल नहीं दिखा सके और दोस्तों रात का समय है दिखाने के लिए रात में इतना कुछ होता नहीं है तो इसलिए अब हम आराम करेंगे और यहां से आगे अगर हमारी आख खिलती है तो आपको जोदपुर का अराइवल और डिपाचर दिखलाएंगे और इस हमें डिगाना रेलवे स्टेशन से इस ट्रेन का डिपाचर देख रहे हैं आप रचरे कि लिध 21 बारएंडमेंचर 5 भी कि लिध बेघक तकी स्टेशन था१र तका रणकेशने। तद्ण बारग बडिदुori 54 अभी उतीर है घले। तो दोस्तों इस समय हमारी आप खुल गई थी इसलिए अब हम आपको जोटपुर रेलवे स्टेशन पर इस ट्रेन का अराविल दिखा रहे हैं और देखिए रात का समय है और कितनी फूट सूटी के साथ ही है ट्रेन जोटपुर रेलवे स्टेशन पहुंच रही है तो आप इस चर्णी का और इस ट्रेन का आप जोटपुर रेलवे स्टेशन पर अराविल देखिए पर दोटुर रेलवे स्टेशन पर रेलवे प्हांड़े रहे हैं ये रहे हैं कि अपड़े रख़े बड़बड़ रहे हैं कि अपर और रहे हैं कि एालının ऐन दयाम चे जाया उड़ाओ को नचक ठड़ों डालीज़ कर नचार को अनुन से नोगा है वह है defending ग गती है मैं है और साके अचु कनो में हुआ है आगा है कि दोस्तों इस समय हम जोद्पुर रेलवे स्टेशन पर हैं और यह ट्रेन यहां पर बारा बच कर दस मिनट पर आई है और यह यहां पर भी लगबग वोई डियर दो घंटे की देरी से है तो हमारी इस समय आग खुल गई तो इसलिए हमने आपको इसका अराइवल दिखला दिया है और दोस्तों इसका डिपाचर दिखलाते हैं और अब हम इसके बाद हम आपसे मिलते हैं बालमेर के करीब देखिए पांच बजे या च्छे बजे करीब यह बालमेर पहुंचेगी तो बने रही है मेरे साथ जोग्पर एल्डेस्टेशन से जम्मु तभी बालमेर एक्सप्रेक्स का आप डिपाचर देख रहे हैं अबब मेरे सुषण च्छेशन से आपसे पया गचराओ थेखिए झालमेर के करीब देखिए हैं तो तो फिगे हैं जम्मू तभी बाड़ मेर सुपरफास्ट एक्सप्रेक्स अपने आखरी पर आओ बाड़ मेर पर पहुंशते हुए तो दोस्तो जोद्पूर इस्टेशन के डिपाचर के बाद हम सो गए थे तो हमारी अभी पांच बजे आख खुली है तो अब इस समय आप बाड़ मेर पर इ इस मिनट हो रही है और यह है जम्मू तभी बाड़ मेर एक्सप्रेक्स अपने आखरी पड़ाव बाड़ मेर रेलवे स्टेशन पर पहुंशते हुए कि पीड़ थाद पो एक्ट पांच जुए मेर अवार जब हुए कि दोस्तों इस समय देखिए साड़ पांच बज़ रही हैं और हम बाड में रेलवे स्टेशन आ चुके हैं अपने आगरी पड़ाव पर और इस ट्रेन का सफर भी यहीं समाप्त होता है तो दोस्तों चलते हैं स्टेशन के बाहर अभी हंधेरा हो रहा है और मिलते हैं किसी और चंद्र विलोग में जब तक के लिए धन्यबाद और आपके लिए लाते रहेंगे हम एक से एक और नहीं से नहीं वीडियो तो बने रही है मेरे साथ चंद्र विलोग में